हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे IREDA के बारे में। आज भी हम कह सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया तेज़ी लगातार आपको देखने को मिल रही है। एंड इंपॉर्टेंट क्या है कि एक अच्छी खबर निकल के आई है शेयर होल्डर्स के लिए। ये हम समझेंगे इस वीडियो के अंदर डेफिनेटली कि क्या वो खबर है, उसका क्या इंपैक्ट आपको पड़ता हुआ देखने को मिल रहा है स्टॉक के ऊपर। एंड डेफिनेटली जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है वो भी आपके साथ शेयर करूँगा, तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। उससे पहले अभी तक फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। So friends, IREDA almost अभी sixty seven point three five पे ट्रेड कर रहा है and seven rupees thirty five पैसे ऊपर है, twelve point two five percent की तेज़ी अभी बाज़ार चल चल रहा है। ऑलमोस्ट बाज़ार बंद होने में ज़्यादा समय नहीं है, बट ओवरऑल हम कह सकते हैं कि आपको जो तेज़ी देखने को मिल रही है वो बढ़िया है। आज sixty eight point nine zero का हाई लगता हुआ देखने को मिला है एंड कह सकते हैं कि हाँ वापस से अभी sixty eight point nine zero का लेवल शायद ही आ पाएगा, ऐसा लगता नहीं कि उतना आ पाएगा। बट ओवरऑल जो इंपॉर्टेंट बात है वो यही है कि तेज़ी जो है वो आज, आज भी आपको बढ़िया देखने को मिली एंड आज भी स्टॉक ट्वेल्व परसेंट से ज़्यादा ऊपर आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। ज़रूर एक समय पे गिरावट आई थी, जैसे कि अगर आप ये देखेंगे एकदम से स्टॉक नीचे गया था, लेकिन यहाँ पर भी बाइंग आ गई, जो अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ देखने को मिली। बिकॉज जब भी दोस्तों शेयर टूटता है एंड उधर बाइंग आती है तो फिर डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ आ, अंदर कुछ अंदर खाने कुछ चल रहा है एंड डेफिनेटली इसीलिए जो बाइंग है वो आपको आती हुई देखने को मिली। और उस बाइंग से हुआ क्या, स्टॉक और भी ऊपर जाता हुआ देखने को मिला, यानी जो प्रीवियस तेज़ी थी उससे और ऊपर स्टॉक में हम कह सकते हैं आपको तेज़ी देखने को मिली, जो अपने आप में एक और पॉजिटिव बात थी। अब बेसिकली स्टॉक चल क्यों रहा है सबसे ज़्यादा आपको ये समझना पड़ेगा। तो उसके पीछे का दोस्तों रीज़न है ये कि IREDA को अब कंसीडर किया जाएगा एज ए नवरत्न स्टेटस और नवंबर थर्टी के कंपनी के चेयरमैन साहब की तरफ से बयान निकल के आया। देखिए आपको सबको पता ही है कि अभी एक मिनी रत्न कंपनी है ये एंड मिनी रत्न के बाद दोस्तों जो स्टेटस मिलता है वो होता है नवरत्न का। तो इसलिए अब दोस्तों इस कंपनी को नवरत्न का स्टेटस मिलता हुआ नजर आएगा। आज बेसिकली कंपनी की मीटिंग है सरकार के साथ एंड इसके बाद अनाउंसमेंट हो सकती है जिसमें IREDA को नवरत्न का स्टेटस बेसिकली मिल जाए। तो नो डाउट ये एक सबसे बड़ी पॉजिटिव बात है जिसके कारण दोस्तों स्टॉक जो है वो चलता हुआ नजर आ रहा है। जब भी देखिए कोई सरकारी कंपनी उसका स्टेटस जैसे ही चेंज होता है तो उसको बाजार बेहद पॉजिटिव पॉइंट में लेता है एंड आई थिंक वो एक सबसे बड़ा पॉइंट है कि स्टॉक के अंदर आपको इस प्रकार की तेज़ी देखने को मिल रही है। जब लिस्टिंग पे हुई वो भी अपने आप में बहुत दमदार लिस्टिंग हुई एंड उसके बाद हम कह सकते हैं जो स्टॉक में फॉलो अप बाइंग आई वो भी नो डाउट बहुत अच्छी थी। यहाँ पे और भी बढ़िया तेज़ी देखने को जो मिल रही है उसके पीछे का जो खास रीज़न है मैं आपको बता सकता हूँ, वो यही रीज़न है कि यहाँ पर जो तेज़ी है वो इसलिए आ रही है क्योंकि कंपनी को नवरत्न स्टेटस जो है वो मिलने वाला है। तो इसके कारण शेयर में एक बहुत बढ़िया मूव हमको अभी देखने को मिल रहा है। बाकी आज काफ़ी एक बड़ी ब्लॉक डील भी हमको देखने को मिली थी इसके अंदर, जिसमें 3.3 करोड़ के शेयर्स का एक बार में सौदा हुआ था। बाकी अगर आप देखेंगे तो almost IREDA saw twenty six crore forty nine lakh sixty five thousand nine hundred eighty four shares worth one seven four two crore changing hands. The stock climbs nine and half percent. मतलब जिस समय ये खबर निकल के आई थी उसके बाद जो लास्ट में अपडेट आया था वो 3.3 करोड़ शेयर्स के आसपास का था। तो सबसे बढ़िया बात क्या है कि आज दोस्तों इसके अंदर ब्लॉक डील भी देखने को मिल रही है। तो ये ज़रूर हो सकता है कि यहाँ पर कोई बड़े फंड की तरफ से बाइंग की गई हो।
जब भी देखिए कोई बड़े फंड की तरफ से बाइंग की जाएगी तो नो डाउट उसका भी एक और अच्छा आपको असर पड़ता हुआ नजर आएगा। आज कितना देखिए शेयर जो चला है उसके पीछे का रीज़न भी हम कह सकते हैं ये जो बड़ी बड़ी ब्लॉक डील्स हो रही है और उस बड़ी ब्लॉक डील के कारण ही शेयर में आपको इस प्रकार की दमदार रैली देखने को मिल रही है। एंड दमदार रैली जो आ रही है, सेकंड हम कह सकते हैं सपोर्ट है मार्केट का भी, क्योंकि बाज़ार भी बढ़िया कर रहा है। आज ज़रूर देखिए उतार चढ़ाव थोड़ा देखने को मिल रहा है, बट अच्छी बात यही है कि बाज़ार ने भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया मूव दिखाया है। और दूसरी बात जो आई पी ओज़ में अभी रैली देखने को मिल रही है, जैसे कि आज आपने देखा ही है टाटा टेक की जो लिस्टिंग होती है वो इतनी धमाकेदार होती है, गंधार की जो लिस्टिंग होती है वो इतनी धमाकेदार होती है, फेट फीना की भी लिस्टिंग ठीक है भले नेगेटिव पे ही हुई, बट उसके बाद वो शेयर भी ऊपर चला गया। तो बाज़ार के अंदर हम कह सकते हैं कि आई पी ओज़ को लेकर जो माहौल बना हुआ है एंड स्पेसिफिकली IPO शेयर्स के अंदर जो अभी आपको ज़्यादा अट्रैक्शन देखने को मिल रहा है वो एक और बड़ा कारण है IREDA का इतना चलना, क्योंकि जब दोस्तों अट्रैक्शन ही नहीं होगा तो फिर स्टॉक नहीं चल पाते हैं। लेकिन लोगों का रुझान बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है और इसीलिए मैं कह सकता हूँ कि शेयर्स ये सारे चल रहे हैं। अगर अभी तक की वॉल्यूम की मैं बात करता हूँ, जो आज वॉल्यूम देखने को मिल रही है वो अगर सिर्फ एनएसई की बात करता हूँ तो एनएसई पे आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 35 करोड़ शेयर आपको आज ट्रेड होते हुए देखने को मिल गए। करीबन 35 करोड़ 33 लाख अस्सी हज़ार शेयर आपको ट्रेड होते हुए देखने को मिल चुके हैं। एंड ये दिखाता है कि किस प्रकार का यहाँ पे बढ़िया आपको खरीदारी देखने को मिल रही है। और मोस्ट ओवर अगर आप देखेंगे तो अभी ज़रूर हाँ कि ज़्यादा बाइंग साइड पे अगर आप देखेंगे तो one crore sixty sixty six lakh shares पड़े हुए हैं एंड सेलिंग साइड पे one crore seventy nine lakh shares है। ज़रूर अभी सेलिंग की साइड पे थोड़ा सा ज़्यादा रुझान देखने को मिल रहा है, बट आपको समझना पड़ेगा ना कि देखिए जब स्टॉक बहुत चल चुका है कभी ना कभी तो थोड़ा बहुत प्रेशर दिखेगा ही, लेकिन अभी भी कोई प्रेशर इतना कुछ खास प्रेशर नहीं है। अभी भी शेयर आप बारह परसेंट ऊपर देख रहे हैं एंड यहाँ से और ऊपर जाने की एक्सपेक्टेशंस क्या रखनी चाहिए। अगर देखिए इनको मिल जाता है नवरत्न स्टेटस आज तो मेरे हिसाब से तो कल भी चल जाएगा। हाँ ज़रूर अभी बाज़ार जो है वो थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, बट मेरे हिसाब से मोर ओवर बाज़ार अगर मैं बात करता हूँ जैसे इलेक्शंस के रिजल्ट का भी तो बहुत असर नहीं पड़ेगा। ज़रूर आज एग्जिट पोल्स आने वाले हैं, बट क्या उसको मार्केट पे असर पड़ेगा? मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत पड़ जाए तो पड़ जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा बढ़ने की एक्सपेक्टेशंस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो एग्जिट पोल है, एग्जैक्ट पोल नहीं है। तो बाज़ार याद रखिए कभी भी अनिश्चितताओं पे बहुत ज़्यादा कि हाँ ये अनुमान लगा रहे ऐसा नहीं, बाज़ार को अगर खुद को अंदेशा हो जाता है तो बाज़ार रिएक्शन दे देता है, राइट। क्योंकि दो तीन अगर आप स्टेट्स देखेंगे तो सबको पता है कि क्या क्या कहानी बन रही है, बट हाँ जहाँ पर हम कह सकते हैं मध्य प्रदेश, राजस्थान, ये ऐसे दो स्टेट्स है जहाँ पे किसी को नहीं पता कि क्या होने वाला है, तो वहाँ पर ज़रूर पूरे बाज़ार की निगाह है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि अगर रूलिंग पार्टी स्टेट में आती है तो वो एक बाज़ार पॉजिटिव वे में लेता है, बिकॉज अगले साल आपको पता ही इलेक्शंस भी होने वाले हैं, जनरल इलेक्शंस, तो वहाँ पर भी बाज़ार को चाहिए एक फुल मेजोरिटी वाली सरकार जो बिल्कुल बढ़िया तरीके से चले। ज़रूर देखिए बहुत सारी कोलिशन गवर्नमेंट आती है, उस समय भी बाज़ार को मैंने देखा नहीं कि बहुत बड़ा असर पड़े, बट जब भी कोई फुल मेजोरिटी वाली सरकार आती है तो बाज़ार उसको पसंद करता है, यही हमने एक ट्रैक रिकॉर्ड देखा है। बट हाँ अगर आप मुझसे पूछेंगे उथल पुथल की बात बाज़ार में उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे बहुत ज़्यादा क्या, तो ऐसा मुझे नहीं दिखता है, एटलीस्ट कल कल के लिए। मंडे को क्या होगा ये कोई कुछ नहीं कह सकता, बिकॉज संडे को इलेक्शन के रिजल्ट्स आने वाले हैं।
बाकी जिन लेवल्स पे अभी करंटली ट्रेड कर रहा है, ये ज़रूर है कि सेवेंटी रुपीज़ से पहले पहले स्टॉक में थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस फेस हो सकता है। बाकी एज सच कोई खास दिक्कत नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने कल भी कहा था कि अगर आप सेक्टर पे चलेंगे तो सेक्टर बहुत ही पॉजिटिव है और सेक्टर बहुत बढ़िया करेगा वो on a future term, right, on a longer term, क्योंकि सेक्टर के अंदर ग्रोथ की पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है और जहाँ पे ये बिलोंग करती है, बिकॉज कंपनी का काम है सिर्फ लोन बांटने का, और जो लोन डिसबर्समेंट कंपनी ने किए हैं लास्ट कुछ सालों के अंदर वो काफ़ी फिनोमिनल है, उसमें भी कोई दोहराए नहीं है। तो बाज़ार उसको भी देखता है, बाज़ार हर एक चीज़ को देख के ट्रैक करता है और फिर दोस्तों बाज़ार अपना एक मूड माहौल बनाता है। एंड इसीलिए मुझे लगता है कि जो हाल फिलहाल में आपने देखा भी होगा कि जो एनर्जी कंपनीज हैं उनका तेज़ी देखने को मिली। तो इसके पास एडेड एडवांटेज क्या है? पहला तो एनर्जी स्टॉक्स का चलना, ठीक है, ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज है। सेकंड क्या है, पीएसयू स्टॉक का चलना। पीएसयू स्टॉक्स आप देख सकते हैं आग लगी हुई है, पीएसयू स्टॉक्स में इतनी तेज़ी देखा नहीं होगा आपने, लेकिन अभी एग्जैक्टली हो रहा है। तो ये दोनों का एडवांटेज भी इस कंपनी को मिल रहा है। तो ये समझने वाली बात है कि बहुत बढ़िया ये सारे काउंटर्स कर रहे हैं, इवेंचुअली और बढ़िया भी कर सकते हैं, उसकी एक्सपेक्टेशन पूरी बाजार लगा के चल रहा है। बट कोई एग्जैक्ट लेवल नहीं है कि हाँ इस लेवल से ये शेयर गिरेगा या इस लेवल से बढ़ेगा, वो मैं भी नहीं कह सकता, मुझे लगता भी नहीं कि कहना चाहिए, बिकॉज किसी के पास भी वो अनुमान नहीं होता है। अगर कोई कह रहा है तो वो तो सीधा सीधा तुक्का लगा रहा है, आप सबको पता ही होना चाहिए। बट देखते हैं यही है कि हाँ सेवेंटी से पहले पहले स्टॉक का रेजिस्टेंस फेस करता है, क्योंकि आज sixty eight point nine zero का हाई था एंड उस लेवल के ऊपर अभी तक स्टॉक नहीं गया है। बाकी अभी भी वैल्यूएशन वाइज बहुत महंगा तो नहीं हुआ है, लेकिन ज़रूर स्टॉक चला है तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग की संभावना मैं लगा के चल रहा हूँ। अब देखते होता क्या है। बाकी बत्तीस परसेंट ओवरऑल स्टॉक जब से लिस्ट हुआ है आपको पता ही ये बढ़ चुका है पचास रुपये पे लिस्ट, और उसके बाद लगातार दोस्तों तेज़ी जब देखने को मिलती है किसी काउंटर के अंदर तो कहते हैं वन वेज कभी भी स्टॉक चलता है तो कभी भी उस स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बहुत बढ़ जाती है, और प्रॉफिट बुकिंग जब आती है तो बड़ी बड़ी आएगी। जैसा नहीं कि दोस्तों अगर ये शेयर गिरा फॉर एग्जाम्पल तो ऐसा नहीं कि एक परसेंट दो परसेंट में ख़त्म हो जाएगा, नहीं, चार पाँच परसेंट सात आठ परसेंट भी गिर सकता है। इस तरीके की भी देखिए संभावना मान के चलनी चाहिए। थोड़ी बहुत कभी ना कभी तो प्रॉफिट बुकिंग आएगी, तब जाके तो दोस्तों स्टॉक सेटल होगा। हमेशा मैं कहता हूँ देखिए स्टॉक सेटल होने दीजिए, और जिनके पास नहीं है मैं तो कहता हूँ वेट करिए, बिकॉज नंबर्स आने दीजिए कंपनी के, नंबर्स के बाद लीजिए। और जिनके पास ऑलरेडी लॉन्ग टर्म के लिए तो उनको ज़्यादा सोचने वाली दिक्कत है ही नहीं, बात है ही नहीं कि कितना भी शेयर चल जाए, आपको रखना है, आपको पता ही है कि आपका फ्यूचर पर्सपेक्टिव क्या है कंपनी को लेकर। तो इस वीडियो में इतना ही था। बाकी आप लोगों को लगता है क्या कल सेवेंटी रुपीज़ का लेवल ये टच कर सकता है? इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.